चलो बच्चे लो रेडी हो जाओ हम लोग कहां भर्व पर थे और भर्व में हम लोग टीवी आने ट्रांजिटीव भर्व को अम लोग पढ़ दिये थे ट्रांजिटीव में क्या पढ़े थे ट्रांजिटीव और मोनो ट्रांजिटीव और मोनो ट्रांजिटीव तो आब हम लो इन ट्रान्जिटिव वह इन ट्रान्जिटिव वह अब इन ट्रान्जिटिव वह यह और करमांग दिमाग में यह सेट होता है कि जैसे कोई भी sentence है आप जैसे इसमें कोई man verb यूज़ करते हैं तो बच्चा ये समझता है कि भर्ब के बाद कोई object अगर होगा तो तभी अन्य object अगर नहीं होगा कोई object अगर नहीं होगा तो तभी होता है ये intransitive verb देखो ये गलत प्रोसेस है ये प्रोसेस पर नहीं जाना ह object होगा तभी ये होगा ये ऐसा रूल नहीं है आपने सीधा कहा आपको कि भर्ब के बाद object चाहे हो अथवा ना हो इसे intransitive verb को कोई लेना देना नहीं है ये बेमतलब की बात है सीधा आप क्या कहें पुछले क्लास में कि क्या और किसको सवाल अने what and who हम केवल ये दो सवाल क बात कर रहे हैं कि क्या और किसको सवाल किसी भी sentence में लगा दो अगर क्या और किसको में से किसी भी सवाल का जवाब अगर दिया जा सकता है तो इसका मतलब है कि वो ट्रांजेटिव भर्ब है और अगर जवाब नहीं दिया जा सकता है तो मतलब वो intransitive भर्ब है मतलब वीज मन लोग कोई कहा तो आगर मैं क्या रूटा हूं तो आप सवाल लगा दो मैं क्या का जवाब मिलेगा गलत क्वेशन लगा रहेग जांए रोते होには मिलेगा किस方 रहते हो याननी पीमतласт करया करें प्रशा कर भी अपने पाद कोई अब्जेक्ट नहीं ले सकता है तो जर्रत पढ़ने पर हम अगर भर्ग के बाद अब्जेक्ट नहीं ले सकते हैं तो ऐसा दुनिया का जितना भी भर्ग होता है वो सभी को हम लोग कहते हैं इसका डेफिनेशन निकलेते हैं दाभर वेज डाज नौट नीद अब्जेक्ट अब्जेक्ट दाभर विच पजण नौट नीद नौट इन अब्जेक्ट इन असंतेंस इन असंतेंस इज पाल इन इन दी का मतलवा इन ट्रांजित भर्ग ऑ करमकिर्या जैसे कुछ example भी लिखो यह सब को लिखते जाना है definition of the word which does not need an object जिसे किसी object किया अस्याकता नहीं है in a sentence किसी वागत में each call कहलाता है intransitive verb हम उसी को intransitive verb कहते हैं जैसे example I run in the field मैं मैदान में दोड़ता हूँ I run in the field मैं मैं दोड़ता हूँ तो यहां run क्या हो गया in tv इसी को अम लोग कहेंगे in tv अब यहां पर I run मैं दोड़ता हूँ तुम कहेगा कि मैं क्या दोड़ता हूँ तो तुम्हें गुस्सा होगा क्या दोड़ते हो क्या बता है क्यों दोडते हो, कहां दोडते हो, किसलिए दोडते हो, ये सब सवाल का जवाब इससे मिल सकता है लेकिन यहाँ पे क्या सवाल का, तुम किसको दोडते हो, ये भी नहीं मिलेगा इसलिए ये दो जो प्रस्न हैं, ये बहुत important है क्योंकि इसकी संख्या कोई limited नहीं है, आणत है, बहुत सारे है, unlimiteds है तो अब unlimited है, तो हम इस तरह से एक concept बनागी दिये, कि क्या और किसको सवाल का जवाब अगर दिया जा सकता है, तो वो transitive verb है, और अगर नहीं दिया जा सकता है, तो intransitive verb है और हम लोग wise जो बच्चे पढ़ चुके हैं, वो थोड़ा ध्यान दो, तब उसमें intransitive verb की बात किये थे और क्या कहे थे, कि जिस verb, जिस sentence में भी intransitive verb है, मतलब intransitive verb नहीं है तो intransitive verb वाले sentence का कभी passive wise नहीं बनता है आई गो दिया, चलो अब यह sentence कोई दिया, कहा कि चलो यह A-B है, यह active wise है यह active wise है, और कहा कि इसका passive wise बना दो, तो गुरु जी हमने तो पढ़ा है बच्पन में subject के जगा पर object, object के जगा पर subject, तो यह तो आप rule रट लिये, रटा मार लिये, concept आपको पता नहीं है आई के स्थान पर देर कर दिये, देर के स्थान पर बात, मी कर दिये और इस लगा के गो का भीतरी, गोन कर दिये, तो यहाँ आपका इस sentence wrong हो जाएगा तो वीका तन्स fun कर दो आपका आपका एस सदिये, तो यहाँ जाएगा तश्ष देर कम एसके लिजर कर दिये, तो यहाँ कर दिल्ığımız तयर आपको शवच से पको जाएगा प्सक्वच Only then, when there will be any transitive verb in the sentence Sentence में जब कोई transitive verb होगा तो केवल तभी उसका passive voice बनेगा अगर transitive verb नहीं है सिर्फ इन transitive verb है तो ऐसे आपका कभी passive voice नहीं बनता है तो चलो ये voice का हम लोग बात कर रहे थे अब फिर verb में आ जाते हैं तो I run in the field तो यहाँ run क्या हो गया? In TV मतलब in transitive verb चलो कुछ एक छोटा-छोटा कुछ example और भी कुछ words का हम लोग यहाँ पिल लेते हैं चलो link पे भी चलो तुम लोग इसको और समस पे भी चलो जैसे अब छोटा-छोटा कुछी जाम पर जैसे अब हम लोग run ले लिए आप सोता हूँ, मालो I sleep मैं सोता हूँ तो क्या सोता हूँ, किसको सोता हूँ यह जब आप नहीं मिल सकता है इस पर तो जहाँ भी नहीं मिलेगा तो यह सब सारा word जो भी होगा यह सब आपका हो जाएगा बराबर in transitive I-N-T-A in transitive verb तो आप हम लोग का यहाँ पे transitive और intransitive यह दोनों खतम होता रहा है और हम लोग का अब मंबर अतर चल दूसरा आप लिखते हैं हम लोग verb change कर रहे हैं मैं भार चल यह आप लिखेंगे हम लोग मैं भार इसका दूसरा एक और नाम लिखेंगे principle हाँ man भार या प्रिंसीपल भार लगा सकते हैं यहाँ वी लोग वर man भार या principle भार हिंदी नाम क्या करेंगे मोख्य मोख्य किरिया मोख्य किरिया आप इसको लिख लिख लीजिए चलो अब लोग अब मैं भार और principle वर्ब को पढ़ते हैं मैं भर्व और प्रिंस्पल वर्व कौन है, किसको कहते है मैं भर्व, किसको कहते है प्रिंस्पल वर्व, दोनों नाम इसी का है, मैं भर्व के भी नाम से जानते हैं और प्रिंस्पल वर्व के भी नाम से जानते हैं, मुखकिरिया कौन है, तो सीधी सी बात है, वो सब्द जिस से यह समझा जाता है कि कुछ कार्य किया जारा है दुनिया का ऐसा सब्द जिससे यह पता चल जाए कि कार्य किया जारा है वो सब्द जिससे यह समझा जाता है कि कुछ किया जारा है तो मैं भर्व का देफिशन लिख लो तो दावर्वश वसठ विष इंपलिष दाता सम्झ गॉइंधप लो ट्सम्ध्ध ट्सम्ध्ध इंग गॉइंग लो ट्सम्ध्ध member is called member the word was of which जिससे implies समझा जाता है that something की कुछ is being done किया जा रहा है is called कहलाता है member हम उसको member के जाला है जिससे किसी कार्य के करने का बोध हो, लिख सकते हैं हम लोग, जिससे किसी कार्य के करने का बोध हो, आप थोड़ा सा यहाँ पर दिक्कत हो, एक लाइन यहाँ पर नीचे लिख दो, बस यहाँ इस तेम चीज़ है, जिससे किसी कार्य के करने का बोध हो, उसी को हम लोग मैन भ क्यांगे जैसे गो का मिल्स जाना रीट का मिल्स पर्णा का मिल्स आना अस्ताडि मिल्स आध्यान करना फ्रों का मतलब थेकना इस तरह से जो भी और जिससे भी किसी इसी वी कारिका करने का बूद हो, हम लोग उसको मैंग भर्व कहते हैं, यह आपका हो गया मैंग भर्व या पिंस्पल पर छोटा छोटा है, थोड़ी थोड़ी डेफिनिशन है, फिर आगे बढ़ जाएंगे, और आपको इजाम में जाने तर मॉडल एंजिलरी से पॉस्चन आएगा, इसके साथ हम लोग यहां कर लेंगे, हेल्पिंग भर्व पर आजाएंगे आप, हेल्पिंग वाव, हाँ, लिख लो इसको, हेल्पिंग वाव, हिंदी नाम लिखेंगे, साहायक किरिया, ठीक है, हम बदल देते हैं, कहले कि दिखाई कम पढ़ रहा है, तो हमार करम बदल दिया है, और अच्छा से आप को दिखे, और आपराम से लिखिए, हेल्पिंग वाव, पी है वाव हु यहां, हाँ, हेल्पिंग वाव, हम भर्व नहीं बोले हैं, हम भर्व को वब कहएं पढ़ने के लिए, यहां, कहें इसको वब पढ़ेंगे, हाँ, वब चारण प्रनुशेशन क्यों है इसको वब करेंगे और इन प्लासेस में बतलाई हो गए है helping verb सहायक किरिया इसका हिंदी नाम लिखेंगे सहायक किरिया अब ये सहायक किरिया क्या है तो सहायक नाम से आज़ पश्ट है जो किसी की सहायता करता है हमारे घर में हमारे माबाबू जी हमारे सहायता करते है तो हमारे parents हमारे helper हो गए मतलब सहायक हो गए कभी-कभी हम अपने parents की भी सहायता करते है तो कभी-कभी हम भी उनके helper हो गए हम help करते है जो help करता है वही helping होता है वही helper होता है तो जो सहायता करता है, हम रात में बेट पर जाते हैं, वहाँ अगर कोच ना मिली, गद्दा ना मिली, सोफा ना मिली, एक चौकी भी मिल जाए, लेकिन अगर एक तिलो मिल जाए, एक तक्या मिल जाए, तो हमें निंद करने की सहायता प्रदान करता है, हमारी तक्या छोटी सी तो तक या अमारी निंद का क्या हो गया सहाया अने की वो helper हो गया तो जो मुख करिया का अने की मैन भर्व का जो किसी भी sentence में में भर्व के पहले या बाद में लग कर, जो किसी भी sentence में subject के पहले या subject के बाद लगकर main verb के पहले या main verb के बाद लगकर वो sentence पे निर्भर करता है कि कैसा sentence बना रहे है interrogative बना रहे है या फिर assertive बना रहे है या फिर interrogative plus negative बना रहे है या फिर wh question बना रहे है या फिर yes no question बना रहे है तो जैसा question बनाएंगे उस तरह से helping वब अपना जगा पर ले लेगा, मतलब आप बिछावन पर सो किस तरह से रहे, मान लो कि पूरव की दिशा में आपका तक्या रखा हुआ है, लेकिन आपको मन वाकी नहीं हम पस्चिम डिरेक्शन पर अपना सीर करें, तो तक्या उठा के क तो ये सोने वाले पर जैसे तक्या का position बदलता है, ठीक उसी प्रकार से हमारे helping वर्व का भी sentence के subject और main वर्व के situation के अंसार से उसका जगा बदल जाता है, इसलिए मैंने यहां कहा कि हम helping वर्व का प्रयोग करते हैं main वर्व की सहायता करने के लिए, उसकी सहायता करके उस sentence क tense को, काल को clearly fire कर देता है, इसी को कहते है helping verb, तो चलो helping verb का definition निखेंगे आप, the verb, the verb which helps, which helps, man verb, man verb remaining, remaining, M-A-I-N-I-N-G, remaining, before, or, after, after the subject, or, M-B, M-B का मतलब, हा, man verb, M-B का मतलब, man verb, the verb, work here, which helps, जो मदद करता हो, man verb, मुख्य करिया का, remaining, रह कर या लग कर, before, or after, पहले या बाद में लग कर, किसके पहले या बाद में लग कर, तो subject या फिर, man verb के, पहले या बाद में लग कर, जो किसी भी sentence में, इसका सहायता करता है, is called, कहलाता है, helping verb, हम लोग इसी को helping verb कहते हैं, तो लिख लो अब इसको, यह definition हो गया, चलो, example ले लेते हैं, उपर में, उपर से निटा रहे हैं, और example, example क्या लेंगे, आँ, example ले जो, जैसे आप क्या कहते हैं, यू, आर, रेडिंग, ए, रीडर्स, यहां आर क्या, रीडर्स मिन्स पहली होता है, रेडिंग ए, रीडर्स, ठीक है, आर यहां क्या है, H, B, helping bar, subject के बाद है, main barb के पहले है, लेकिन यह सहयता किसका करता है, main barb का, अगर हम यहां आर नहीं लगाएंगे, तो यहां read का before, reading भी नहीं होगा, फिर sentence गलत हो जाएगा, लेकिन हम इसको ऐसा तुर लिख सकते थे, You are to read, you are to read a reader, R, I, N, D, L, E, Reader, Reader means पहली, पहली नहीं समझते हो, समझ लो, सुन लो, हिंदी में लो, इस school में करते थे, एक थाल मोती से भरा, उसके सीर पर अंधा धरा, चारो और वो थाल फिरे, मोती उससे एक न गिरे, और पूछ देता था, बताओ कौन है, तो आप लोग जवाब देते थे, आसमान, ठीक है, आसमान में बहुत सारा मोती है, थाल के तरह लगता है, थाली के तरह को लगता है, बहुत सारा और चारोत रव भूमती है, लग रहा है किहां साचांदлож सुरज वह इससब भूम रहा है, और फिर उसमें चारोत रव भूमती है, पर उस थाली से एक भी मोती नहीं गिरता है, तो आप कहते हैं, आसमान है, ठीक है, इसी मिलोग क्या कहते हैं, हाँ इसको पहेल कहते हैं चलो पहली समझ गए तो रिडर का मिंस पहली तो आर यहां क्या हो लिया है अब टोटल है भी भर अम लोग यहां नीचे ले भी लेते हैं टोटल है टोटल है भर लिखते चलो इस एम आर है यह हल्पिंग भर का कौन फॉर्म है तो प्रेजेंट यह हो गया प्रेजेंट फॉर्म यह सब क्या हो गया प्रेजेंट फॉर्म इसी का जब हम लोग पास्ट फॉर्म में ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा वाजिया वार अब यह वाजिया वार कौन फॉर्म मे चला गया देखो, past form में, past form में चला जाएगा, हम यह symbol यूज कर देते हैं, देखो इसलिए symbol यूज किये, कि EJMR का past form क्या होता है, वाजियावार, तो वाजियावार का फिर present form क्या होगा, EJMR, तो दोनों तरफ से चलें गया, इसका direct future form में हम लोग चल रहे हैं, और future form में क्या होगा, इसमें बतला आये थे, sell be या, हाँ, will be, sell be या, will be, यह होता है, sell be या, will be, EJMR का future form होता है, sell be या, will be, अब यहाँ पर लिखेंगे future form, लेकिन ध्यान रखना, यह वाला जो पार्ट है, यह जो अभी लिखें हम लोग, यह वाली जो पार्ट है, form, यह वाली जो पार्ट है, आपका, चल थोड़ा से यहाँ कर देते हैं, कट रहा है, ठीक, अनीचे कर देते हैं, तो, sell be और will be, यह sell be will be कौन फॉर्म है, यह future form हो गया, यही हो गया आपका future form, future form, हाँ, लेकिन ध्यान रखना, कि sell be और will be, यह model, model वर्व है, अने कि यह helping भर्व प्योर नहीं है, बात में जाने हैं, यह pure model भर्व के अंदर आती है, लेकिन चुकि हम यहाँ form बतला रहे थे, इसलिए हम यहाँ इसको लिए हैं, लेकिन helping भर्व में sell or will का गिंती कभी नहीं होगी, sell or will का गिंती जब भी आएगा, तो इसका चार्ट अमेशा model भर्व में जाएगा, तो model भर्व में आप जान जाएगा, लेकिन हम form बतला रहे थे, ध्यान देना है इस चीज को, form बतला रहे थे, हमने इसलिए यहाँ पे लिखाया, क्योंकि 10 समय में इस तरह से form बढ़ाये थे, इजमर का past form, तो आप राटे थे, वोजिया वर्व, इजमर का future form, इजमर का future form, इजमर का past form, तो आप यहाँ से move करेंगे, tense का नंसाल से वोजिया वर्व, ऐसे should be would be यहाँ नहीं करना है, वो model भर में जब जाएंगी तब होगा, तो यहाँ पे फिर हम present form आजाएंगी, तो क्या होगा, इजमर, चलो यह इतना हो गया, आप दूसरा तरह का, इसी का helping बढ़, आप इसके बाद आप लोग लिखिएगा फिर, अब कौन आता है, जैसे do आता है, डज आता है, और deed आता है, यह सब हो गया, helping verb, दू present form है, पुलरल है, प्रजेंट form है, पुलरल है यह, और डज क्या है, प्रजेंट form है, singular helping verb है, और deed क्या है, past form है, यह singular भी है, और पलस, पुलरल भी है, यह दोनों में चलता है, singular में भी, और पुलरल है, इसको subject, singular, पुलरल से कोई मतलब नहीं है, did कोई भी subject के साथ लगने के लिए हमेशा तयार राता है, singular subject के भी साथ, और पुलरल subject के भी साथ, चलो इसको लिख लो, और फिर दूसरा helping verb, अब do, does, did के बाद, आब हैज को ले लेते हैं, हैज का यह पास्ट फॉर्म क्या हैट होता है, और इसका future form क्या हो जाता है, will have या sell have, ध्यान रखिएगा, यह साथ में sell और will जो है, यह आपका model verb के अंदर आता है, यह helping verb नहीं होता है, लेकिन tense में इसकी जवरत होता है, यहां लिख देते हैं model, इसी के सामने सिर्फ लिखे, यहां भी हम लिख देते हैं model, यह सिर्फ आएगा model में, helping verb, has, had, have तक ही जाएगा, आने, has, have, had तक ही जाएगा, यहां पर हम लोग have कर लेते हैं और यहां पर had कर देंगे, sell, have, will have बाद में, has, have और यहीं पर कर देते हैं had, और तब हम लोग कर लेंगे will, have या sell, have, यह तीनों को एक साथ रखेंगे, has, have, had, फिर करेंगे will, have या sell, have, तो क्या कहें कि will have और cell have में will और cell को model verb कहते हैं पहले भी बतलाए हैं ये model verb के list में जाएगा ये helping verb में नहीं जाएगा चोकि हमको tense का form बतलाना है इसलिए हम ये लिखते हैं क्योंकि कोई पूछनेगा कि ठीक है has और have का past form क्या होगा तो आप form कहेंगे had और कोई कहेंगा कि ठीक है had have का future form क्या होगा तो आप तुरंत यहां चले जाएगे will have या cell have का form पूछने पर tense पर आपको यही ध्यान रगना है जैसे sentence सुनो मैं जा चुका हूँ I have gone present form में है past form में क्या करना है same sentence खाली head बदल जाएगा और इसका form चेंज करके हम past में कर दी मैं जा चुका था I had gone और जैसे ही कहेंगे कि मैं जा चुका हूँगा मैं यह जा चुका हूँगा तो लगा देंगे I cell have gone तो देखो tense में आपका form याद रखना है इसलिए tense को जब हम complete करेंगे तो उसके लिए उनको form बताना पड़ता है form में हम इस तरह से जाएंगे लेकिन cell or will को model verb में नहीं रखेंगे यह model verb नहीं है तो total देखो क्या हो गया यहाँ एक और हम phrase भी कर देते हैं total model verb को नीचे कर देते हैं और लगा करके आप नीचे ले सकते हैं इसमें हम helping model verb को निग लेंगे is am a model verb है तो was और word model verb है तो फिर do does do does और फिर do यह भी model verb है फिर आके पड़े जाते हैं लोग has फिर have और फिर had यह आपका हो गया यह होगी आपका helping verb तो यह total एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, इगार तो अगर हम cell will को जोड देंगे यहां तो 13 होगा लेकिन cell और फिर जो है वो model verb के list में आता है helping verb के अगदर जितना भी verb आएगा वो total इतना होगा लेकिन form की जब भी बात आएगे तो ध्यान रखना है यह है है जहाब का अगर कोई form पूछेगा तो है जहाब का future form हम cell have और will have याद रखेंगे EJMR का past form was या वर याद रखेंगे तो EJMR का future form हम cell be या will be याद रखेंगे हम आपको helping verb को इंदिगा कर दिए और यहाँ हम आपको form के साथ बतला आएथे ठीक है अब आगे बढ़ रहे हैं लोग तो यह था हम लोग का helping verb ठीक है helping verb तो यह छोटा छोटा वर्व था इसको यहीं पर हम खत्म करते हैं और यह video जहीं और फिर हम इसी के साथ अगले video जमाब के साथ फिर हाजीर हो रहे हैं और हम अब आएंगे models verb के साथ model model verb के साथ model axillaries क्या है model verb क्या है इसके ठीक बात हम लेके आ रहे हैं तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरब से जैहिंद जैभारा